हलो दोस्तो मेरा नाम है रुपेश्क बार मातो और आपका हमारे यूट्यूब चैनल में वेलकम है यहां हम कलास 12 जियोलोजी में हम लोग आज एक इंपोर्टन कोशन को पढ़ेंगे जिसमें हम लोग देखेंगे कि क्या कर रहा है कि कायांतरन से आप क्या समझते हैं कायांतर चटानों की प्रामुख विशेष्था ये बताईए तो सबसे पहले हमनों जानेंगे कि क्या कायांतरन होता क्या है ठीक है यह कलास 12 जियोलोजी का है ठीक है तो देखते हैं कि कायांतरन क्या है कायांतरन जो है वो लेटिन भासा का सब्द मेटामॉर्फिज्म का हिंदी तो यह दो सब्दू से मिलकर बना है यह जो मेटामॉर्फिज्म है यह दो सब्दू से मिलकर बना है पाला मेटा और दूसरा और दूसरा क्या है मॉर्फ पाला मेटा और दूसरा मॉर्फ तो मेटा का आर्थ होता है परिवर्थन रूप और मॉर्फ का आर्थ होता है रूप याने रूप में परिवर्थन या रूप का परिवर्थन तो इस तरह से देख रहें कि रूप का परिवर्थी थोना इसका साद्धिकर्थ होता है ठीक है रूप का परिवर्थी थोना है तो आखिर इसमें रूप का किसका परिवर्थी थोता है किसका रूप का परिवर्थी थ ठीक है के रूप में परिवर्थन की की किराक को कायंत्रित चेतों वृं है ठीन समझ में उसके बाद हम लोग देखेंगे कि कांदरी चथनों के बता के बताई तो इस क्सालम में आपको बारे में लिखते हैं विसेस्ता के विसेसी तो बोरा की जो कायांत्री प्रक्तिरिया के द्वारा जो चट्टान बनता जिसको हम लोग कायांत्री चट्टान कहते हैं तो जो रूप में परिवर्तन होने के बाद जो चट्टान बना है उसका जितना भी लक्षन होगा वह पहले चट्था ने कट होरोती थीक है तीसरा की यह चट्थाने रवेदार होती है ठीक हैpekt रवेदार का मतलव कहने का मतलब किया हिरह कि रवा या Coach ख्रर जो Sm elo उसका जो सर्पेस होता है कर आण्य कश्रड़ संटव पर रवा मतलब छोटे-छोटे टुकडों का सामुहीक आवरन होता है यह होगी है उसके बाद देख रहें है कि इसमें जो ने कायंत्री चट्टन जने भान कैसे होतहिए आगने और आवसाधी चट्टन के रूप परत्दर चटन होने के कारधन तो इसमें तो परत होना होना क्याई था Μस्ताइब नहीं होताहि presumably उस्ठाइब नहीं था किया हो Ouch ये पूरा चील जाता है ये पत्ठर थीक है तो इस और बाकी परद नहीं बच रहाता है मत नहीं प्यूर। इसमें परभिस नहीं कर सकता है यह निए एक बार जो अवसाधी चझान और आग्ने-चझान हो जाने के बाद जो अवसाधी चटन मिल गया तो उन अवसाधी चटन में फिर से हम लोग जल को पार नहीं करा सकता है यानि जल पार नहीं कर सकता है ठीक है उसके बाद देख रहे कि इसका उधारन आप दे दीजे जिसे इसका अवसाधी चटन का उधारन हो जग सोना हीरा सं भी नहीं जानते थे कि सोना अचांदी कीस परकार के चट्टान से मिलकर बना है तो इस तरह इस वीडियो में आपको मैंने साथ बिसस्ता बताया और आपको इसका मैंने आपको अच्छा लागा तो आप लाइक करतीजिए अपने दोस्तों में सेर कीजिए और हमारे चेनल को सब्सक्राइब करना नहीं बूलेगा तो अभी के लिए इतना ही तो जहिन वंदेवाद्रम